हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है हावड़ा ब्रिज। आखिर कौन नहीं जानता इस ब्रिज के बारे में। पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हावड़ा ब्रिज के बारे में हम आज कुछ ऐसे रहस्य जानेंगे जो शायद ही आपको पता हो। अगर आप भी उन रहस्यों के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। कोलकाता का हावड़ा ब्रिज दुनिया भर में प्रसिद्ध है। इस पुल का निर्माण ब्रिटिश राज में साल 1936 में हुआ था, यानी कि आज़ादी के पहले। 3 फरवरी उन्नीस को इसे जनता के लिए खोल दिया गया था। यह दुनिया का सबसे व्यस्त पुल है। अंग्रेज़ों ने जब इस पुल को बनाने के बारे में सोचा तो वे ऐसा पुल बनाना चाहते थे जिससे कि नदी का जल मार्ग ना रोके और पुल के नीचे कोई भी खंभा ना हो। ऊपर पुल बन जाए और नीचे हुगली नदी में पानी के जहाज, नाव भी बिना रुके चलते रहें, जो कि ये झूला अथवा कैंटिलीवर पुल से ही संभव था। आज जहां हावड़ा ब्रिज है, दरअसल वहीं कभी पोर्टून सेतु था, जिसे विकसित करके हावड़ा ब्रिज बनाया गया। शुरुआत में इसका नाम न्यू हावड़ा ब्रिज था। 14 जून 1965 में बंगला साहित्य के महान कवि, प्रथम एशियाई और प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर जी के सम्मान में इसका नाम बदलकर रविंद्र सेतु कर दिया गया। लेकिन यह आज भी इसे हावड़ा ब्रिज के नाम से ही प्रसिद्ध है, हावड़ा ब्रिज के नाम से ही जाना जाता है। यह पुल 2313 फीट लंबा और दो सौ उनहत्तर फीट ऊंचा है। इसकी चौड़ाई इकहत्तर फीट है, जिसमें दोनों तरफ 15 बाई 15 फीट चौड़े दो फुटपाथ भी हैं। यह पूरा पुल उच्च तन्य मिश्र धातु स्टील का बना हुआ है। हावड़ा ब्रिज पर लगभग एक लाख से भी ज़्यादा गाड़ियां गुजरती हैं और लगभग पाँच लाख से भी ज़्यादा पैदल यात्री इस पुल से गुजरते हैं। जिस समय हावड़ा ब्रिज का निर्माण हुआ था, उस समय पूरे विश्व में हावड़ा ब्रिज तीसरे नंबर का सबसे लंबा पुल था और आज यह अपनी तरह का छठा सबसे लंबा पुल है। हावड़ा ब्रिज की देखभाल के लिए, यानी कि देखभाल की जिम्मेदारी कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट की है। इस ट्रस्ट की स्थापना हुई थी 1870 में। इस पुल के निर्माण के लिए तत्कालीन बंगाल सरकार के द्वारा एक एक्ट पारित किया गया, जिसे हावड़ा पुल अधिनियम 1926 नाम दिया गया। इस पूरे ब्रिज का डिजाइन रैंडल पल्मर और ट्रिटन के द्वारा किया गया था। अनुमान यह है कि इस बड़े पुल के निर्माण में 333 करोड़ रुपए की राशि लगी थी। यह पुल लगभग पचहत्तर साल पुराना है। इसे बनने में लगभग छः साल लगे। तीन फरवरी उन्नीस सौ तिरालीस में इसका इस्तेमाल शुरू हुआ, जो आज तक जारी है। इसे बनने में छब्बीस हज़ार पाँच सौ टन स्टील की खपत हुई।
जिसमें 87 percent steel Tata steel company के द्वारा खरीदा गया था। इस परियोजना के लिए सारे स्टील इंग्लैंड से लाई जा रही थी, लेकिन जापान के धमकी की वजह से सिर्फ 3000 टन स्टील ही लाया जा सका था। बाकी स्टील की खरीद टाटा स्टील कंपनी से की गई थी। इस पुल का उपयोग करने वाला पहला वाहन ट्राम यानी कि ट्रॉली कार था। गर्मियों के दिनों में इसकी लंबाई करीब तीन फीट तक बढ़ जाती है, क्योंकि अधिकतम तापमान में स्टील पिघलती और फैलती है। इसकी क्षमता साठ हजार टन वजन सहने की है, लेकिन बढ़ती जनसंख्या ने ट्रैफिक को इतना बढ़ा दिया है कि आज हावड़ा ब्रिज पर हर समय नब्बे हजार टन का वजन रहता है। इसलिए कई ट्रामों और ज़्यादा वजनी ट्रकों को दूर रास्तों या पुलों पर स्थानांतरित किया जा रहा है। इस ब्रिज को बनाने के कॉन्ट्रैक्ट के लिए 20 से भी ज़्यादा कंपनियों को चुना गया है। 1935 में इसका कॉन्ट्रैक्ट एक British company Cleveland Bridge and Engineering Company Limited को दिया गया था, लेकिन इसकी संरचना Braithwaite Burn and Joseph Construction Company Limited नामक कंपनी द्वारा किया गया था और 2006 के शुरुआत में इसकी मरम्मत करवाई गई थी, जिसमें 8 टन स्टील की खपत हुई थी। इस पूरे प्रक्रिया में 50 लाख रुपए का खर्च आया था। पक्षियों द्वारा हावड़ा ब्रिज पर की जाने वाली गंदगी से कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट काफ़ी परेशान है, क्योंकि इससे ब्रिज की रासायनिक क्षति हो रही है। इसलिए ट्रस्ट हर साल ब्रिज से पक्षियों की गंदगी हटाने के लिए 5 लाख का कॉन्ट्रैक्ट देता है। सात दशकों से अधिक समय में हावड़ा ब्रिज ने विश्व युद्ध की कुछ प्रमुख ऐतिहासिक घटनाओं को भी देखा है, जिसमें द्वितीय विश्व युद्ध भी शामिल है। इस पूरे ब्रिज को पेंट करने के लिए 26,500 लीटर पेंट की खपत होती है, जिसमें लगभग 45 लाख रुपए खर्च होते हैं। माना जाता है कि हावड़ा ब्रिज की कोई चाबी थी जिसे ब्रिटिश कंपनी ने भारत को नहीं दिया। पुराने ज़माने में इस चाबी से ब्रिज को बड़े समुद्री जहाज़ों के लिए दो भागों में खोला जाता था, लेकिन इन बातों का कोई प्रमाण नहीं है। इंजीनियरों का कहना है कि हावड़ा ब्रिज के खंभों को अब जंग लगने लगा है और इस जंग की वजह है पान। इस पुल से रोजाना लाखों लोग पान चबाते हुए गुजरते हैं और थूकते हुए निकल जाते हैं। इंजीनियर्स बताते हैं कि जिन खंभों पर पुल टिका हुआ है उनमें से कुछ के आधार की मोटाई तो पिछले तीन सालों में आधी रह चुकी है। इंजीनियर ने कहा है कि यह पुल 12 बजे ही नष्ट होगा, हालांकि उन्होंने तारीख ए एम पी एम नहीं बताया है, इसलिए हर दिन 12 बजे और रात के 12 बजे इस पुल को बंद कर दिया जाता है। जबकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ये बात गलत है। इस ब्रिज की खासियत ये है कि इसके निर्माण में स्टील की प्लेटों को जोड़ने के लिए नट बोल्ट का नहीं बल्कि धातु से बनी कीलों का इस्तेमाल किया गया है। इसी तरह की और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।